जी हाँ, ये जो एक feature था वो हजारो लाखो करोडो WhatsApp यूजर्स दे पूछा है WhatsApp को कि भाई मुझे मेरे WhatsApp के messages डिलीट करने है लेकिन मैं कर नहीं सकता हूँ, गलती से मैंने एक message भेजा है, लेकिन मुझे अब वो नहीं चाहिए, ऐसा कुछ feature लाइए और WhatsApp ने सुन लिया है, अगर आपने WhatsApp का update किया, तो ये एक नया feature आपको मिलेगा, इस वीडियो में मैं दिखाऊंगा आपको, आप कैसे एक बार आपने WhatsApp का message भेज दिया, तो आप कैसे डिलीट कर सकते हैं, ताकि अगला आदमी जिसको आपने भेजा हुआ है WhatsApp message, उसको ना दिखे, तो ये वीडिय आप देखते रहिए, आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आपने subscribe नहीं किया इस चैनल को तो जरूर कर लीजेगा, bell icon पे click करना ना भूले, और अगर ये वीडियो अच्छा लगा, तो like भी जरूर कर लीजेगा, मैंने एक test group बनाया हुआ है, ये देखिए, अब मैं क crash icon है, तो मेरे को ये जो है, तीन message आए, delete for me, cancel, delete for everyone, तो delete for everyone आपने कर दिया, ये देखिए, इधर का message change हो गया, इधर कह रहा है, this message was deleted, वैसे हमने पहले भी try किया हुआ था, अब मैं इधर से भेजता हूँ, another message, ठीक है, ये आ गया, लेकिन मैंने immediately मैंने समझा कि ये गलत है है, मुझे अभी delete करना है, ये देखिए, immediately इधर से delete भी हो गया, तो ये है, अब ये deleted for everyone किसी को भी नहीं दिखेगा, ये जो होता है, आप 7 minutes के अंदर, मतलब 7 minutes तक message delete कर सकते हैं, उसके बाद में delete for everyone ये message नहीं चलता है, आप individual जो है, ये group में हो गया, individually भी ऐसे delete कर सकते है है, हाई, ठीक है, ये मैंने message बेजा, तो इधर message आ गया, अब मैं करता हूँ delete इसे, delete for everyone वापिस आ गया मुझे, so individually भी आप delete कर सकते हैं, ये देखिए, उसे message जाएगा, this message was deleted, तो ये है बहुत ही important feature, जो बहुत सारे लोग request कर रहे थे, और finally आ गया है, अब आपको tension लेने की जरूरत नहीं है, अगर आप गलत message भेजते हैं, तो तो दोस्तो इस feature की वज़े से अब आपको डरने की जरूरत नहीं है, कि भाई मैंने गलती से message भेज दिया, अगले आदमी को जिसको मैंने message भेजाए, कैसे लगेगा, तो अब आप 7 minute के अंदर delete कर सकेंगे, व